2024 के अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार 2024 की घोषणा कर दी गई है और इस बार यह तीन अर्थशास्त्रियों को प्रदान किए गए हैं। इनको आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये कौन है? तो Daron Acemoglu, Simon Johnson और जेम्स Robinson. मुख्य रूप से यह इनको इसलिए दिए गए हैं कि इनका शोध का विषय है कि किस तरीके से संस्थान बनते हैं और वे किस तरीके से समृद्धि को प्रभावित करते हैं। आपको ध्यान रखना है कि यदि हम अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कारों के इतिहास के बारे में बात करें तो मुख्य रूप से यह Royal Swedish Academy of Sciences के द्वारा घोषित किए गए और इन्हें तकनीकी भाषा में कहा जाता है सेवरिगेस रिक्स बैंक पुरस्कार। ठीक है, आपको ध्यान रखना है कि जब एल्फ्रेड नोबेल के द्वारा नोबेल पुरस्कारों की घोषणा की गई थी या नोबेल पुरस्कारों को बनाए जाने की बात की गई थी, उसमें प्रारंभ में अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार नहीं दिए जाते थे। अर्थशास्त्र के जो नोबेल पुरस्कार हैं ये औपचारिक रूप में अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में 1968 में इंस्टीट्यूट किए गए और इन्हें तब आर्थिक विज्ञान के क्षेत्र में बैंक ऑफ स्वीडन पुरस्कार के रूप में जाना जाता था। यानी जो नोबेल पुरस्कारों का प्योरिस्ट होगा, शुद्धतावादी होगा, वो कहेगा कि ये एल्फ्रेड नोबेल के द्वारा स्थापित नोबेल पुरस्कार नहीं है। हालांकि आपको ध्यान रखना है कि हर साल 10 दिसंबर को एल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में जो ये पुरस्कार दिए जाते हैं, तो अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार भी उसी के साथ प्रस्तुत किए जाते हैं। आपको ध्यान रखना है कि जो 2024 के नोबेल पुरस्कार प्रदान किए गए हैं उनका जो क्षेत्र का महत्व है, यानी जो एरिया है, यानी संस्थान कैसे बनती हैं और समृद्धि को कैसे प्रभावित करते हैं, इसका महत्वपूर्ण उदाहरण या इसका महत्वपूर्ण सिग्निफिकेंस क्या है, तो ये बताएगा कि देश की समृद्धि में सामाजिक संस्थानों के महत्व का क्या प्रदर्शन है। शोध का विषय यह है कि अगर किसी देश में विधि का खराब शासन देखा जा रहा है, यानी रूल ऑफ लॉ अच्छा नहीं है और समाज और जनसंख्या का शोषण करने वाली संस्थाएं विद्यमान हैं, तो ऐसा देश विकास नहीं कर सकता या फिर यहां पर बेहतरी के लिए परिवर्तन यानी एक बेहतर प्रकार का सकारात्मक चेंज उत्पन्न नहीं हो सकता है। और जो ये तीन अर्थशास्त्री हैं, ठीक है, जिनका नाम मैंने आपको बताया, Daron Acemoglu, Simon Johnson और जेम्स Robinson, वो इस शोध के माध्यम से इस बात पर जोर देते हैं कि किस तरीके से ऐसा होता है, यानी बेहतर संस्थानों का महत्व क्या है। आपको ध्यान रखना है कि Acemoglu और Johnson Massachusetts University of Technology यानी MIT, Massachusetts Institute of Technology MIT में काम करते हैं, वहीं Robinson शिकागो विश्वविद्यालय में शोध करते हैं।